अगर आप एक फ्रीलांस फोटोग्राफर हो या photography में शुरुआत कर रहे हो और photography में पैसे ज्यादा कमाना चाहते हो, तो आज का ये वीडियो आपके बहुत काम का है। तो आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको ये बताऊंगा कि एक फोटोग्राफर को किस तरीके से अपने बिजनेस को सेटअप करना चाहिए ताकि वो ज्यादा पैसे कमा सके। Photography करियर का वो ऑप्शन है जिसके अंदर आपको नाम मिलता है, आपको पैसा मिलता है, आपको ग्लैमर मिलता है। और photography के अंदर पैसे कमाना कोई मुश्किल काम नहीं है। बाकी बिजनेस की तरह अगर आपने photography के बिजनेस को सही तरीके से सेटअप किया तो photography के अंदर भी आप बहुत अच्छे से पैसे कमा सकते हैं। photography अगर आपका पैशन है और आपको लगता है कि आप एक अच्छे फोटोग्राफर बन चुके हैं, आपके पिक्चर्स बहुत अच्छी आती हैं, तब भी आपको photography के बिजनेस को अच्छे से समझना चाहिए, क्योंकि मेरे हिसाब से एक फोटोग्राफर अगर photography से पैसे नहीं कमा सकता या नहीं कमाता तो वो एक सक्सेसफुल फोटोग्राफर नहीं बन सकता। और एक अच्छे फोटोग्राफर और एक सक्सेसफुल फोटोग्राफर में डिफरेंस होता है। अच्छा फोटोग्राफर कोई भी हो सकता है। आपके पास में कोई भी कैमरा हो, आप अच्छी पिक्चर्स खींच रहे हैं, आपको पिक्चर्स पसंद आ रही हैं, आप घर पे फ्रेम करके पिक्चर्स को टांग रहे हैं, आप एक अच्छे फोटोग्राफर हैं। पर आप सक्सेसफुल फोटोग्राफर तब तक नहीं हैं जब तक कि आप photography से पैसे ना कमा रहे हो। photography से पैसे कमाने का मतलब होता है कि आप जिस तरीके की photography करना चाहते हैं वहां पर आपको सही वैल्यू मिले। आप अगर पर डे बेसिस के ऊपर शूट करते हैं तो आपको वहां पे दस हजार, बीस हजार, चालीस हजार, लाख, आप जैसे जैसे बढ़ते जाएं आपको उस तरीके से आपकी वैल्यू अप्रिशिएट करनी चाहिए। हर साल हर प्रोजेक्ट के बाद आपको अच्छा अमाउंट मिलना चाहिए आपके शूट का, तब आप एक सक्सेसफुल फोटोग्राफर हैं। सक्सेसफुल फोटोग्राफर का एक और मेजरमेंट है कि आप किस तरीके के शूट कर रहे हैं, आप कितने ब्रांड शूट करते हैं, आप कितने डिजाइनर शूट करते हैं, आप कितने कैटलॉग शूट करते हैं। सो इन सब चीजों को आपको समझना पड़ेगा। सो अगर photography आपको पसंद है, photography आपका पैशन है और आप इसमें सक्सेसफुल होना चाहते हैं, तो ये तीन चीजें हैं जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला पोर्टफोलियो, दूसरा branding और तीसरा मार्केटिंग। आप जितने मर्जी अच्छे फोटोग्राफर हों, अगर ये तीन चीजें आप नहीं कर रहे हैं या ये तीन चीजें आपने अभी तक नहीं की हैं तो आप एक सक्सेसफुल फोटोग्राफर नहीं बन सकते। सो अब एक एक करके हम इसको समझते हैं। तो सबसे पहली चीज हम ये समझते हैं पोर्टफोलियो। एक फोटोग्राफर के पास में उसका पोर्टफोलियो होना बहुत जरूरी है। आप जिस तरीके का काम करना चाहते हैं उस तरीके की इमेजेस आपके पास होनी चाहिए। मैंने ये देखा है कि फोटोग्राफर्स अपने इक्विपमेंट के ऊपर तो पैसा खर्च कर देते हैं, लेकिन पोर्टफोलियो बनाने पे पैसा खर्च नहीं करते। उनको लगता है कि हमारे को फ्री में मॉडल मिल जाए, हमारे को कोलैबोरेशन मिल जाए मेकअप आर्टिस्ट के साथ, हमें फ्री में स्टाइलिस्ट मिल जाए और शूट हो जाए। ऐसा नहीं होगा।
अगर आपको अपना पोर्टफोलियो बनाना है, एक अच्छा पोर्टफोलियो बनाना है, तो आपको उसमें पैसे खर्च करने पड़ेंगे। अगर कोलैबोरेशन हो जाती है तो बहुत ही अच्छी बात है, पर अगर कोलैबोरेशन नहीं हो रही है तो अपना पैसा खर्च करो, मॉडल बुक करो, मेकअप बुक करो, स्टाइलिंग बुक करो और जिस तरीके की पिक्चर्स आप चाहते हो उस तरीके की पिक्चर्स को शूट करो और बार-बार शूट करो। जितने का आपने कैमरा लिया है, जितने का आपने लेंस लिया है, अगर उतनी वैल्यू भी आपको एक पोर्टफोलियो बनाने में खर्च करनी पड़ती है तो कोई बुराई नहीं है, क्योंकि ये जो पोर्टफोलियो है इसमें किया हुआ खर्चा आपको रिटर्न दे देगा बहुत जल्दी। पर अगर आपने पोर्टफोलियो नहीं बनाया तो मेरे भाई आपको कुछ नहीं मिलेगा। आप स्ट्रगल करते रहोगे, करते रहोगे, करते रहोगे और एंड में जाकर के भी आपको इमेजेस चाहिए होंगी। अब अगर आपको ये लगता है कि जी मैं फ्री में काम करूंगा, लोगों का फ्री में शूट करूंगा और उसके बाद में मेरा पोर्टफोलियो बन जाएगा, तो बहुत लंबा रास्ता है, बहुत लंबी जर्नी है, नहीं होगी पूरी। क्योंकि जब आप फ्री में काम करते करते जहां तक पहुंचना है वहां तक पहुंचोगे, तब तक कोई और आ जाएगा और एक नया कंपटीशन आपके लिए खड़ा हो जाएगा। सो क्यों ना आज ही इसी बात का फैसला लिया जाए कि जी मुझे अपना पोर्टफोलियो तैयार करना है। अब पोर्टफोलियो कैसा तैयार करना है? आपको बनना है एक फैशन फोटोग्राफर, पर आपने इमेजेस खींची हुई हैं ई कॉमर्स की और आपको लग रहा है कि मैं ई कॉमर्स की इमेजेस दिखा करके फैशन प्रोजेक्ट ले लूंगा, नहीं मिलेगा। क्योंकि फैशन का काम अगर आपको लेना है तो आपको फैशन इमेजेस को ही शूट करना पड़ेगा। आपके पास कम से कम 50 से 100 फैशन इमेजेस होनी चाहिए, तभी आपको एक फैशन प्रोजेक्ट मिलेगा या फैशन प्रोजेक्ट्स मिलने शुरू होंगे। अब अगर आपको एडवर्टाइजिंग शूट करना है, आप बड़े-बड़े ब्रांड्स के लिए शूट करना चाहते हो, एडवर्टाइजिंग शूट करना चाहते हो, तब आपको एडवर्टाइजिंग शूट करके पोर्टफोलियो बनाना है। एजेंसीज या ब्रांड्स आपका बिना पोर्टफोलियो देखे हुए आपको काम नहीं देंगी। सो अगर आपको ब्रांड शूट करना है तो आपके पास में पोर्टफोलियो होना चाहिए एडवर्टाइजिंग का। अब वो कैसे बनेगा? बहुत सिंपल है। जिस तरीके की इमेजेस आपको पसंद आती हैं, जिस तरीके का एडवर्टाइजिंग काम आप करना चाहते हो, उस तरीके की इमेजेस के रेफरेंसेस निकालो, अपना पैसा खर्च करो और शूट करना शुरू कर दो। तो जो मैंने आपको बताया था ना अपने पिछले वीडियो के अंदर कि पैसा वेस्ट मत करो इक्विपमेंट के ऊपर, सो यहां पर जो जगह है पोर्टफोलियो बनाने में, इसमें आपको पैसा खर्च करना है। बाकी सब चीजें एक तरफ, आपका पोर्टफोलियो एक तरफ। पोर्टफोलियो में पैसा खर्च करोगे तो आपको पैसा बहुत जल्दी मिलेगा। अब दूसरी चीज है ब्रांड आइडेंटिटी। आपको अपना ब्रांड स्टैब्लिश करना है। अगर आप एक फ्रीलांस फोटोग्राफर भी हैं तब भी आपके लिए branding बहुत इंपॉर्टेंट है। और जब हम branding की बात करते हैं तो उसके अंदर हम लोगों की भी बात करते हैं, उसके अंदर हम कलर्स की भी बात करते हैं, उसके अंदर हम ये भी बात करते हैं कि एज अ फोटोग्राफर आपके पास आपकी पर्सनल वेबसाइट होनी चाहिए। अगर आप ये सोच रहे हैं कि मैंने इंस्टाग्राम के ऊपर पिक्चर्स डाल दी हैं और इंस्टाग्राम पे पिक्चर्स डाल करके मेरी branding हो गई, तो बहुत बड़ी गलतफहमी है आपको।
आपको अपनी पर्सनल वेबसाइट बनानी है और सिर्फ पर्सनल वेबसाइट ही नहीं बनानी है आपको, आपके पास आपका प्रोफेशनल डोमेन होना चाहिए। तो जब आपके पास में आपका पर्सनल मेल आईडी होगा, आपके पास आपकी पर्सनल वेबसाइट होगी, जैसे मेरी वेबसाइट है Vipin Gaur photography dot com. So अगर आपके पास में प्रोफेशनल वेबसाइट और प्रोफेशनल ईमेल आईडी होगा तो लोग आपको बहुत सीरियसली लेंगे और यहीं पर आप डिफरेंस दिखा सकते हो कि आप एक प्रोफेशनल फोटोग्राफर हो और आप सीरियस हो अपनी photography को लेकर के, आप टाइम पास करने नहीं आए हो photography में। सो वेबसाइट बनाना बहुत जरूरी है। अब ये जितनी भी चीजें मैंने आपको बताई है ना, ये सारे की सारी चीजें मैंने अपने कोर्स के अंदर डाली हुई हैं। मेरे कोर्स के अंदर डेडिकेटेडली दो मॉड्यूल हैं जिसके अंदर मैंने photography business की और मार्केटिंग के बारे में बात की है। और इस कोर्स के अंदर मैंने वेबसाइट बनाना भी बताया है कि किस तरीके से एक फोटोग्राफर बिना पैसे खर्च करे अपनी वेबसाइट बना सकता है। इस बात का ध्यान रखना, इंस्टाग्राम के ऊपर अपना नाम डाल के आगे photography लिख देना branding नहीं है। आपको बहुत बेसिक से चलना पड़ेगा। आपको आपका नाम सही तरीके से लिखना है, लोगो की जरूरत है तो logo बनाना है, कलर थीम आपकी क्या होगी, आपकी पिक्चर्स किस तरीके से कहां पर कैसे आप प्लेस करेंगे, ये सारी चीजें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। और जब आप ये दो स्टेप कर लेंगे, कौन से दो स्टेप? पोर्टफोलियो जब आपके पास में होगा और आपने अपनी ब्रांड आइडेंटिटी क्रिएट कर ली है, तब बारी आती है मार्केटिंग की। और अगर आप मार्केटिंग नहीं करोगे अपने बिजनेस की तो आप चाहे जितने मर्जी अच्छे फोटोग्राफर हो, आपको सक्सेस नहीं मिलेगी। रीजन, photography में सक्सेसफुल होने के लिए आपको क्लाइंट्स चाहिए, क्लाइंट्स मिलेंगे, आप नया काम करोगे, काम करोगे तो आप लोगों को दिखाओगे, पर यह काम आप तक तब तक नहीं पहुंचेगा जब तक कि आपका काम आपके क्लाइंट तक नहीं पहुंचेगा। सो, आपने जो भी अभी तक काम किया है, आपने पोर्टफोलियो बना लिया, आपने ब्रांड आइडेंटिटी क्रिएट कर ली, अब आपको क्लाइंट्स तक पहुंचना है। जैसे आपको क्लाइंट्स चाहिए उन तक आपको जाना है, आपको उनको मेल करना है, आपको उनके पास व्हाट्सएप मैसेजेस करने हैं, आपको उनको इंस्टाग्राम के थ्रू भी मैसेजेस करने हैं और क्लाइंट्स ढूंढने हैं। और क्लाइंट आपके लिए तैयार होकर नहीं बैठा हुआ है। अगर आपको लगता है कि आपने क्लाइंट को मैसेज किया है और वो इमीडिएटली आपसे कहेगा यस मैं तो आपका ही वेट कर रहा था, आओ मेरा शूट कर दो, ऐसा नहीं होने वाला। छह सात महीने साल भर की एक्सरसाइज है जो कि आपको डेली करनी पड़ेगी। डेली आपको शूट भी करना है, अपने पोर्टफोलियो को अपग्रेड करते रहना है, अपनी ब्रांड को मैनेज करते रहना है और आपको क्लाइंट्स ढूंढते रहना है। जो मैंने आपको तीन चीजें बताई हैं, अगर आपने इनको सही तरीके से फॉलो कर लिया तो आप छह महीने साल भर के अंदर आप एक सक्सेसफुल फोटोग्राफर बन सकते हैं। पर इस चीज का ध्यान रखना, अगर आपको photography सही तरीके से नहीं आती है और उसके बाद भी आपको लगता है कि आप एक सक्सेसफुल फोटोग्राफर बन सकते हो, नहीं हो सकता। photography आपको सही तरीके से सीखनी ही पड़ेगी। photography सीखे बिना आप एक सक्सेसफुल फोटोग्राफर नहीं बन सकते। आप छोटी रेस दौड़ लोगे, आप हो सकता है कि स्टार्टिंग के अंदर कुछ जान पहचान से आप कॉन्ट्रैक्ट्स उठा लो, पर ज़्यादा लंबा नहीं चल पाओगे। अगर मैं वेडिंग photography की बात करूं तो वेडिंग photography के अंदर वो लोग भी हैं जो दस हज़ार रुपये चार्ज करते हैं पूरी वेडिंग के, वो भी हैं जो पचास हज़ार रुपये चार्ज करते हैं पूरी वेडिंग के, और वो भी हैं जो पचास लाख भी चार्ज करते हैं पूरी वेडिंग के। सो इन सब के अंदर जो डिफरेंस है वो डिफरेंस है इनकी नॉलेज का। एक्सपीरियंस बाद में काउंट होगा, सबसे पहले काउंट होगा आपको नॉलेज कितनी है। क्योंकि अगर आपको photography की सही तरीके से नॉलेज है तो आपको जब पहला कोई भी कॉन्ट्रैक्ट मिलेगा या आप अगर पहली बार में किसी को असिस्ट करने के लिए जाओगे और आप शूट करोगे तो वहां पर आप अपनी काबिलियत दिखा सकते हो। आप अपने पहले शूट के अंदर ही बेस्ट इमेजेस शूट कर सकते हो। सो इस बात का ध्यान रख लो कि अगर आप एक सक्सेसफुल फोटोग्राफर बनना चाहते हो तो photography को सही तरीके से सीखना पड़ेगा, आपको अपना पोर्टफोलियो बनाने के लिए पैसे इन्वेस्ट करने पड़ेंगे, आपको अपनी ब्रांड आइडेंटिटी क्रिएट करनी पड़ेगी और आपको उसको मार्केट भी करना पड़ेगा। सो ये चीजें कर लो, आज ही पेपर पेन उठाओ, लिखो, शुरुआत करो आज से ही। और मैं गारंटी देता हूं अगर आपने ये सारी चीजें कर ली ना, आपको एक सक्सेसफुल फोटोग्राफर बनने से कोई नहीं रोक सकता। सो, अगर आपके पास में कुछ सवाल हैं, जितनी भी बातें मैंने करी हैं अभी तक उसके अंदर आपके पास कुछ डाउट हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर आप मुझसे पूछ सकते हो और मैं पूरी कोशिश करूंगा कि अगर मैं यहीं पर रिप्लाई दे पाया तो यहां पे रिप्लाई दूंगा, नहीं तो अपनी क्वेश्चन आंसर सीरीज के अंदर मैं आपका क्वेश्चन पिक करूंगा और वहां पर आपको मैं उसका रिप्लाई करूंगा। सो, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक जरूर करना, इसको लोगों के साथ भी शेयर करो और मेरे चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी सब्सक्राइब कर लो यार।